गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की कार्यपत्रक नंबर 29 जो कि Class 6 के लिए है। विषय आपका विज्ञान है। डेट है जिसकी 29 अक्टूबर 2021। आप अपना नाम और अपनी कक्षा अध्यापक के नाम लिखेंगे। आज हम अपना चैप्टर पौधे को जानिए कंटिन्यू करेंगे। आपको पता है फूल जो होता है वो पौधे का सबसे खूबसूरत और रंगीन भाग होता है। आप देख सकते हैं पौधे का डायग्राम भी आपको दे रखा है। ये तने या शाखा से एक छोटे से डंडल की सहायता से जुड़ा रहता है। एक फूल के डंडल के आधार पर ऊपर की ओर चार चक्कर होते हैं। एक फूल में बादल, पंखुड़ी, पुंकेसर और स्त्री केसर होते हैं। सॉरी, अब फूल के भाग के बारे में हम देख लेते हैं, इनके फंक्शंस के देख लेते हैं। बादल क्या होता है? हरी पत्ती जैसी संरचना होती है। आप डायग्राम के साथ देखते जाएंगे। जो कली की रक्षा करते हैं, वह एक फूल का सबसे बाहरी भाग होता है। पंखुड़ी फूल का रंगीन भाग है, ये खूब खुशबूदार होता है। ये परागण के लिए कीटों को आकर्षित करते हैं, यानी परागण जो एक प्रोसेस होती है उसके लिए जो कीट होते हैं उन्हें आकर्षित करते हैं अपनी तरफ। ये दूसरी बाहरी चक्र बनाते हैं। स्त्री केसर क्या होते हैं? फूल का मादा जनन अंग है। इसमें अंडाशय, वर्तिका और वर्तिकांग होते हैं। और प्रत्येक पुंकेसर, पुंकेसर का क्या है कि में एक डंडल होता है जिसे तंतु कहते हैं हम, और एक थैलेनुमा संरचना परागकोश जिसे परागकण होते हैं। अब फूल के कार्य क्या हैं? फूल पौधे का जनन अंग है। इसमें रंगीन पंखुड़ियाँ होती हैं, कीटों को आकर्षित करती हैं और परागण में मदद करती है। परागण के पश्चात फूल बीज उत्पन्न करता है। तो ये कुछ कार्य थे फूल के। अब अपने आसपास दो अलग-अलग फूल लीजिए और उसकी बादल और पंखुड़ियों का निरीक्षण करें, यानी आपको उसका बादल देखना है, उसकी पंखुड़ियाँ देखनी है। ऊपर दिखाए गए चित्र की सहायता से उसके पुंकेसर को पहचानने पर यहाँ पे आपको जो पुंकेसर का डायग्राम दे रखा था उसे आपसे पुंकेसर देखना है। धीरे धीरे फूल से पंखुड़ियाँ और पुंकेसर को हटा दीजिए ताकि आपको स्त्री केसर या पिस्टिल को स्पष्ट रूप से देख सके। नीचे दी गई तालिका को टिप्पणी को दर्ज करिए। अब फूल का नाम सबसे पहले आपको गुलाब दे रखा है। गुलाब में पांच क्या होते हैं? बादल की संख्या और वो हरा होता है। पंखुड़ी की संख्या बहुत सारी होती है, रंगीन होती है। और बादल पंखुड़ी जुड़े हुए होते हैं, अलग होते हैं। पुंकेसर अब स्वतंत्र अथवा पंखुड़ी से जुड़े हुए होते हैं, वो स्वतंत्र होते हैं। स्त्री के तत्व उपस्थित होते हैं या अनुपस्थित होते हैं, तो वो भी उपस्थित होते हैं। अब हम कमल का एग्जाम्पल ले लेते हैं, वो हरा होता है, दस बीस गुलाबी होते हैं, दस बीस उसमें पंखुड़ी की संख्या होती है और गुलाबी होते हैं। और ये जुड़े हुए होते हैं, पंखुड़ी से भी जुड़े हुए होते हैं और ये उपस्थित होते हैं, यानी स्त्री केसर उसमें उपस्थित होता है। आगे आपको क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए।
एक पौधे के प्रजनन अंग का नाम बताइए। तो फूल पौधे का प्रजनन अंग है। दूसरा प्रश्न, फूल के किस भाग में पुंकेसर और परागकोश उपस्थित होते हैं? तो नर जनन अंग में। तीसरा प्रश्न है, पौधे का कौन सा भाग परागण में हेल्प करता है? तो रंगीन पंखुड़ियाँ और वर्तिकाग्र। तो आप यहाँ से इसका आंसर कर लेंगे। और चौथा क्वेश्चन है, एक फूल के नर और मादा प्रजनन अंग का नाम बताइए। तो नर प्रजनन अंग हमारा पुंकेसर हो जाएगा और मादा प्रजनन अंग स्त्री केसर। फिफ्थ क्वेश्चन है, चित्र को पहचानिए। तो ये चित्र हमारा अंडाशय यानी स्त्री केसर का है, तो आप इसे कर लेंगे। आज की जो आपकी वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से वर्कशीट समझ आ गई होगी। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching video, bye bye guys.